हेलो फ्रेंज आजे मनाएंगे आलू और सिम्लामितिकी सब्जी तो यह देख सकते हैं हमने कड़ाई में तेल डाल दिये हैं अधासमत जीरा डाल दिये हैं कि इस महां बारी कड़ावा प्याज डालेंगे कि इसको अच्छे से भल का ब्राम्स तक भून लेंगे इसमें थोड़ा नमंग डालेंगे नमंग डालेंगे यह क्या होता है प्याज जो है हमारा जल्दी भून जाता है अब हम मसला त्यार केंड का अधरक लिष्ण और हरी मिर्ची इसको पीश लनगे करने का तम अधरा काटेंगे बारी चलिए इसे पीछ लेंगे तो देख सकते हमारा जो प्याज है उन हल्का ब्राउन हो गया है तो इसमें हम अधर लशन हरी मीची का पेश्ट पीछ के डाल दिये हैं अच्छे भून लेंगे इसको अब हम इसमें देख सकते हैं भून गया है तो इसमें टमाठा डाल देंगे तमाठा को भी अच्छे से भून लेंगे नरम होने तक इसमें नमग डाल देंगे टमाठा तक हमारा जल्दी गल जाए नमग डालने से हर्ची जल्दी गल जाती है तो हम इसमें डालेंगे हल्दी द जीरा पЙाट पाउडर होगो oh my तोज़ा आधा चम ल हो वे लेंगे शमरा मा्मासाआं यो यह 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 फोर देख सकते आप हर अध्यूंस दोह हैं तो में नाल देंगे आ डूद जो हमने दम इसको मिला रहेंगे अच्छे से इसको हम दो मिलड के लिए धक्कन लगा के छोड़ देंगे ताकि हमारा आलो थोड़ा पक जाए शिमना में से जल्दी पक जाती है तो इसके लिए आलो पहले पका लेते हैं कि देख सकते हैं दो मिलड हो गया है तो हमारा आलो थोड़ा नरम हो गया है देख सकते हैं आप तो इसमें हम डालेंगे बारे कटा हुआ सिमना मेंची इसको मिला लेंगे अच्छे से एक बार इस अब जी बना के देखिए बहुत अच्छी लगती है शब्जी खाने में रोटी के साथ देख सकते हैं हमारा शब्जी मिल गए इसको भी हम 5 पेके ढ़क लेंगे गर्श का फिलें मेडियम रखेंगे देख सकते हैं, 5 मेट हो गया है, तो हमारा सबजी लगभग पक चुकी है, देख सकते हैं आप, यह देख सकते हैं, हमारा आलु जो है, एकदम बड़ी हा तरीके शे पक चुका है, कि अधिए तो अभी इसमें हम हो इसका नाल डाल देंगे पाण था commendum हो पीच के डाल देंगे तो धन्या डालेंगे इसमें यह मैजीक मदाज है यह मेजी को डालने से इसका टेस्ट बूत अच्छा आता है तो इसका ज़्तक डाल के देखिए एक बार मिला लेंगे इसको सब मिक्स कर लेंगे अच्छे से तो देख सकते हैं हमारी सब जीबन के हो गई है रेडी अगर वीडियो अच्छा लागे तो लाइक करें, सेयर करें, सब्सक्राइब करें एक बार जरूए बना के देखिए ओके बाई